Hello guys, welcome back to my channel Delhi Vlogger Bhawna. और गाइस आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ विंटर की स्पेशल वीडियो। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ झटपट मैं आपको काढ़ा बनाना सिखाऊँगी, जिससे आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो आप उसको बहुत आसानी से और एक दिन के अंदर ही गायब कर सकते हैं। तो अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी, मतलब आपको ये रेमेडी कैसी लगी। और मैं आपको बताती हूँ कि ये जो रेमेडी है इससे आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो आप इसको झटपट में ठीक कर सकते हैं। और इसको आप बनाकर रख लीजिए और फिर हल्का हल्का गर्म करके दो दिन तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दो दो चम्मच हर तीन से चार घंटे में आप बच्चे को, बड़े को पिलाएं। और बड़ों बच्चों को तो आप दो से तीन, दो से चार चम्मच तक पिला सकते हैं और बड़े बड़े ये पाँच से छः चम्मच ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है ये क्वांटिटी, क्योंकि बच्चे ऐसी चीज़ों को कम पसंद करते हैं, इस वजह से मैंने ये क्वांटिटी बताई है। और आप इसको यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, ये बहुत इफ़ेक्टिव है और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए फिर ये हम हमारी रोज़ की चीज़ों से हम इस काढ़े को तैयार करेंगे और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा असरदायक होगा। तो चलिए फिर किचन में चलते हैं, मैं बताती हूँ कि ये काढ़ा बनाने के लिए आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। और गाइस मैंने यहाँ पर ले लिया है आधी चम्मच अजवाइन, वन फोर्थ स्पून काला नमक, एक छोटी गुड़ की डली, एक अदरक का पीस और एक कप पानी। इन्हीं सब इंग्रेडिएंट से आज मैं आपको बनाने वाली हूँ कि हम कैसे रेमेडी तैयार करेंगे। ये हमने एक बर्तन में एक कप पानी डाल लिया, अजवाइन डाल ली आधी चम्मच, ये हमने यहाँ पर नमक डाल दिया, काला नमक। फिर हम लेंगे ये गुड़ की छोटी सी डली, इसको डाल देंगे। और इसके बाद हम अदरक को थोड़ा सा कूट के मानदस्ते में, एक्चुअली मेरा मामदस्ता मिल नहीं रहा था तो मैंने स्लैब पर रखकर ही इसको कूट लिया था। और अब हम इसको डाल देंगे इसके अंदर और इसको बॉईल करने के लिए रखेंगे गैस पर। और हम इसको 10 मिनट तक बॉईल करेंगे कंटिन्यू नॉर्मल, नॉर्मल फ्लेम पर।
और गाइज़ आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूसली बॉईल हो रहा है और ये हमें जब तक बॉईल करना है, जब वन कप वन कप का ये हाफ़ कप ना रह जाए और कंटिन्यूसली हम इसको बॉईल करते रहेंगे। और ये एक ऐसी रेमेडी तैयार होगी जिससे आप बहुत ही जल्द अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को बच्चों की, क्योंकि ये टाइम ऐसा चल रहा है, सभी बच्चों को बहुत ज़्यादा कफ खांसी की प्रॉब्लम चल रही है तो इससे आप कितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी को जल्दी से जल्दी ठीक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत तेज़ी से उबाल आ रहा है। और अगेन आप देख सकते हैं कि बॉयल हो के इसकी क्वांटिटी कितनी कम रह गई है। अब हम इसको छान लेंगे। गाइस चाय की छन्नी की हेल्प से मैंने छान लिया और ये हमारा काढ़ा होता है तैयार। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करके बताएँ।